अधिस दॉक्तर दानेश , वेलकम तो दिस वीडियो लेक्ट्टर , आज के इस लेक्ट्टर में वी विल प्रोसीड फ़रदर तो कल अमने जो बात की थी वह हमने स्वाइल की प्रिपेरेशन को एक बात की थी है फॉव टॉ प्रिपेर दा स्वाइल तो इसमें डिफेंट जो हमने अगरिकल्टर इंप्लिमेंटampa यूंज ते उन यूजित हिं इसके बआरे में थोड़ा था हमने आपका प्लोग के बारे में पढ़ा करथ के बारे में पढ़ा करेंटिवेटर के बारे में पहथा , अब हम event师 की second सेकेंड जो सेकंड जो पॉइंट है पॉइंट इसको लेते हैं एक्चिन्री स्वें जग विप व सीड इन विच वीद पॉटीव सिद्व टीकए तो जब भी कोई फार्मा जो होता है तो जब प्लेस करता है ठीकर करद के लिए तो उसे рек всп हैते हैं तो हम एने थोडा साहाइला तो आपको जो हाइलेटट पोर्शन है वही पढ़ना है ठीक है सोइंग इन इंपोर्टेंट पार्ट आफ पार्ट आफ प्रॉप प्रॉडक्शन के लिए बहुत जरूरी है कि सबसे पहले तो आप स्वाइल को प्रिपेर करें और सेकंड जो है जब प्रिपेर हो जाती है स्व तो एक पर्टिक्लर स्टेज में ले जाकर उसको ट्रांस्प्लांट करते हैं मैनुरी जैसे पैड़ी या राइस के केस में ऐसा करते हैं तो पहले हम सबसे पहले स्टेप आपको समझाते हैं तो एक्चुली फार्मर्स प्रिफर्ट तो यूज सीड्स विच गिफ हाईल तो कोई भी फार्मा होगा वो यही चाहेगा कि इसको इल्ड का मतलब होता है उसकी पैदावार उसका प्रोड़क्शन तो यह चाहेगा कि प्रोड़क्शन उसकी जो भी वो फाइल में सीड को डाले उससे ज्यादा प्रोड़क्शन उसको मिले ज्यादा फाइदा हो उसको तो वो क्या करता है, सबसे पहले, first of all, farmers check the viability of seed, seed की viability को वो check करते हैं, कैसे करते हैं, मैं आपको method बताता हूँ, देखिए, इसमें मैं आपको highlight कर रहा हूँ, यहाँ पर, यह activity 1.1 में आ देखिए, आप पढ़िए, take a beaker and fill half of the, half of it with water, आदा आप भीकर पानी ले लिजे, put a handful of wheat seeds and stir well, ठीक है, wait for some time, तो उसमें क्या करना है, आपको भीकर में wheat डाल देना है थोड़ा सा, और कुछ time wait करना है, और फिर क्या होगा, wait करने बाद क्या होगा, क्या होगा, इस activities का result क्या होगा, कि जो कुछ seeds जो होंगे, वो तो sink हो करेंगे, और कुछ जो seeds हैं, वो float करेंगे, उपर, surface पे float करेंगे, तो जो surface पे जो seeds float करेंगे, उसका मतलब यही हुआ कि, दो seeds are lighter and weight and they are hollow, तो जो lighter and hollow होंगे seeds, वो इसका मतलब आप समझ जाएंगे, कि they are not viable, यानि कि अगर इसको डाला जाएगा, field में, तो यह इससे plant नहीं होगा, तो वो बेकारी waste होगा, तो हम पहले यही करते हैं, कि पानी वे डालके, जो surface पे seeds आजाते हैं, उनको अलग कर लेते हैं, और जो bottom पे रहते हैं, उनको फिर डाला जाता है, ठीक है, उनको से पानी को हटा कर, उनसे separate कर लिए जाते हैं, seeds पानी से, sowing के बाद, और फि यह भी समझा गया है, कि आपको कौन सा seed डालना है, soil में, अब आप क्या करेंगे, अब आप methods ढूनेंगे, कौन कौन से, what are the methods which are, which might be used by the farmer to sow the seeds in the field, तो traditional जो tool है, इसमें आप क्या use करते हैं, traditional tool में दिखिया, आप यहां पे पूरा मैं उपा करके इसको highlight करता हूं, इसमें द का funnel, एक funnel की तरह होता है, देखिए, इसमें आप figure 1.2 A में देख रहे हैं, कि एक funnel, देखिए, यह जो cattle है, यह कुछ खीच रही है, जिसके पीछे एक funnel लगी है, तो यह funnel ही होती है, seeds are filled into the funnel, pass down through pipes, तो जो highlighted portion है, उसी पर concentrate कीज़े, अब seeds जो होते हैं, जो seeds आपके थोड़े स मॉइस्टेंड हैं, उसको आप इसमें funnel में भर देते हैं, और funnel से वो दीरे-दीरे one by one करके, जब आप यह चलाते हैं, जो equipment लगा है, इसको जब चलाते हैं, तो वहाँ पे छेद बनने लगते हैं, पोर बनने लगते हैं, holes बनने लगते हैं, फिल्ड में, वहाँ पे इन seeds को गिरा दिया जाता है, one by one, ठीक है, अब हम अगला पेश लेंगे, अगला पेश हमारा क्या है, अगले पेश पर आते हैं, यह हो गया, तो अगला जो है, वो आजकल जो इस्तिमाल होता है method, वो है seed drill का, तो seed drill is a, nowadays the seed drill is used for sowing with the help of tractor, तो चीज़े क्या हुई हैं, आप थोड़ का यूज़ करते हो, यह एक machine है, यह एक iron की machine है, जिससे seed को सो करना ज़्यादा असान है, ठीक है, so this shows the seeds uniformly at equal distance, तो इस machine का अगर हम इस्तमाल करेंगो, seed को फिर field में गिराएंगे, तो वो uniform गिरेगा, एक equal distance पे गिरेगा, और एक particular depth में जाएगा, ठीक है, and this machine also ensures that seeds get covered by the soil, ऐस है क्यों होता है कि अगर हम seed को डाल के उपर ही डाल देंगे, और उसको सही से cover नहीं करेंगे, तो बहुत सारी जो birds होती है, वो वहाँ पर आ जाएंगी, और वो इसको birds के लिए तो यह food है, वो इसको यहां से pick कर लेंगी, सारे दानों को, सारे grains को, और आपका जो production है, वो नहीं आपाएगा, और seed growing नहीं करेगा, ना production आपाएगा, ठीके, तो इससे अब यह किया जाता है, seed drill से, ठीके, अब हम जो, मैंने आपको बता चुका हूँ, कि यह तो सीधर direct, एक traditional method हो गया, एक seed drill का method हो गया, जिससे हम seed को soil में sow कर सकते हैं, कुछ जो seeds होते हैं, वो diet field मे नहीं डाले जाते हैं, मैंने आपको बताया, और यहाँ पे जो highlighted portion है, यह जो एक छोटा सा figure दे रखा है, इसमें आपने जो highlighted portion है, कि seed, seed of a few plants, such as paddy, are first grown in a nursery, when they are grown into seedling, they are transplanted to the field manually, तो वही कि पहले इनको नर्सरीन की बनाए जाती हो, एक particular stage आने पर, इन पूरे seedlings को manually further transplant कर दिया जाता है, prepared field में, ठीक है, अब हम अगला जो हमरा topic है, वो है third जो कहा जाएगा, वो है, heading a, adding manures and fertilizers, तो सबसे पहले आपको यह, first of all, you have to know that water fertilizers and water manures, ठीक है, तो इसमें बहुत highlighted portion आप सही से देखी, इसमें लिखा है, the substances which are added to the soil in the form of nutrient for the healthy growth of plants are called manures or fertilizers, यानि कि वो chemical जो soil में डाले जाते हो, as a nutrient, ठीक है, ताकि हमारी जो fossil है, हमारी जो crop है, वो अच्छे से grow कर पाए, ठीक है, तो अब हम, अब आपको समझ में आव गया कुछ chemical को हम use करते हैं, ठीक है, तो इसके बाद मैं सबसे पहले आपको अगले पेश पे ले जाता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे आप सबसे पहले यह देखें, कि what are the differences between fertilizers and manures, ठीक है, तो fertilizers क्या होते हैं, एक्चुली fertilizer से होते हैं, यह factory made होते हैं, यह man-made होते हैं, ठीक है, और जबकि nutrient पे हम देखेंगे, तो highlighted portions पे आप focus कीजिए, manure is a natural substance, ठीक है, which is obtained by the decomposition of kettle dung and plant residues, तो यह होता है, जो cattle का डंग है, यहाँ गाय का जो गोबर है, और जो आपके घर में आपकी vegetables होती हैं, उनके remains होते हैं, plant के remains होते हैं, उनसे आपको मिला दिया जाता है, एक pit में, मतलब एक गड़े में डाल दिया जाए, और सिर फिर जब compost बनाई जाती है, तो compost भी एक type का manure है, ठीक है, और कभी-कभी हम इसमें worms का भी use करते हैं, manure बनाते हुए, तो वो हमारी कहलाती है, वर्मी compost, तो यह natural way है, इसमें जो dead organic matter है, उसका decomposition होता है, in the presence of bacteria या micro-organisms, और उससे जो भी एक natural खाद बनती है, जिसे आप natural खाद भी कह सकत होते हैं, तो fertilizer जो है, वो man-made है, artificial fertilizer है, जबकि manure जो है, वो manure जो है, वो natural substances है, और यह dead organic matter जो हमारे घरों में या अपनी हमारी agriculture field में निकलता है, उसकी decomposition से बनते हैं, ठीक है, fertilizers are prepared in factories, यह man-made होते हैं, जबकि manure जो होते हैं, they are prepared in the fields, तो यह खेतों में ही अलग-अलग वो गड़े pits बना लेते हैं, और pits में ही, वो जो जो भी remains होता है, इसको इखटा कर लेते हैं, उसको काफी थोड़ा सब से पानी डाल देते हैं, cover कर देते हैं, तो वहां पे microbes आ जा will change into compost या maneuver, ठीक है, अगला जो point है, fertilizer doesn't provide any humus to the soil, अगला जो होता है, यह भी dead organic matter होता है, है ना, और यह जब soil में की, जो top soil सबसे उपर की, जो soil होती है, इसमें ज्यादतार इसकी percentage होती है, तो यह fertilizer क्योंकि man-made हैं, तो यह humus को नहीं बनाते हैं, और humus होता ही है, होता ही है decomposed dead organic matter, जो पतियां और जो आपके टहनिया पड़ी होती है, वो देरे-देरे जमीन, toxic soil में decomposed होती हैं, हो humus बनाती है, जबकि manure जो होता है, it provides a lot of humus to the soil, और humus की presence की वज़े से, इसकी water holding capacity भी बढ़ जाती है, पानी को absorb करने की capacity भी बढ़ जाती है, तो और अगला जो point है, fertilizers जो होते हैं, दिलसल ये बहुत ज्यादा amount में आपको nutrient provide रहते हैं, ठीके, और तीन, ये जो है man-made inorganic salt होते ही, तो इस in salts में nitrogen की percent ज़्यादा होगी, phosphorus की होगी, और potash की होगी, ठीके, so they are rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potash, इसे NPK बोलते हैं, NPK जो होता है, वो fertilizers से ही बहुत ज्यादा amount में मिलता है, ठीके, जबकि man-made जो होते हैं, वो less rich होते हैं, in plant nutrient, इन तीनों nutrient में rich होते हैं, पर इनकी, इससे जो supplies होती है, nutrient की, वो poor supplies होती है, weak supplies होती है, पर धीरे-धीरे, ये अच्छा काम करते है man-made, ठीके, अब हमने नीचे कुछ highlight कर रखे है में advantages of manure, तो manure की advantages ज्यादा है, fertilizer को अगर दिखा जाएं, क्योंकि ये natural way में बनाए जाते हैं, तो इनकी जो fertilizer से ज्यादा, fertilizer से ज्यादा advantages है, multiple fold advantages हैं, तो one by one में इसको discuss करता हूं, actually manure जो होते हैं, it enhances the water holding capacity, जो मैं ने आपको बता है, क्योंकि ये humus को add करते हैं, soil में, और humus को add करने की वज़ा से, water holding capacity, जो है, water soil की, वो काफी increase हो जाती है, और पानी देर तक, जमीन जो है, वो देर तक पानी को बनाए रखती है, जिससे हमें बारबार, irrigate नहीं करना पड़ता है, field को, ठ है, second, it makes soil porous, due to which exchange of gases becomes easy, क्योंकि अब इसमें humus होता है, humus की वज़े से क्या होता है, इसमें porous हो जाती है, soil, microbes होते हैं, तो porous होने की वज़े से क्या होता है, उसमें gas का exchange असानी से हो जाएगा, गैस का exchange अगर असानी से होने लगे, soil में, तो फिर जो plant की roots हैं, वो nutrient growth हो गई, ठीक है, अगला जो है, it increases the number of, number of friendly microbes, अब जब यह आप manure मिलाएंगे, क्योंकि यह बनता ही decomposition से, इसमें microbes होते हैं, तो इस तरह से यह soil friendly या farmer friendly microbes है, उनका number भी बढ़ा देता है, soil में, and it also improves the texture of the soil, humus की वज़े से, और जो आपका dead organic remains 7 की वज़े से, ठीक है, तो, sorry, यहाँ पर किसी क्वाल आ गई थी, एक दम, तो यह सब add करने की वज़े से, होता है क्या है, कि it improves the texture of the soil, soil का texture काफी अच्छा हो जाता है, और texture होने की वज़े से, यह जो होए, water holding capacity और इसके जो nutrient supplies है, वो बढ़ जाती है, ठीक है, अच्छा, एक चीज का मैं और जिकर करूँआ यहाँ पर, मुझे पीछे पेश पर आना पड़ेगा, इसमें एक crop rotation is another method to improve the fertility of the soil, इसमें करते क्या हैं, इसमें crop को alternate grow कराते हैं, ठीक है, एनेदर method of replenishing the soil with the nutrient is throw crop rotation, this can be done by growing different crops alternatively, ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं, पहले legume को grow कराएंगे, एज फोडर क्रॉप, ठीक है, यह legume को field में grow करा लें, और फिर अगले season में, हम उसी field में wheat को grow कराएंगे, आपको मालूम है, जो leguminous crop होती है, उसमें एक bacteria पाए जाता है, राइजोबियम, और है, कहां रहता है, leguminous crop जो होते हैं, जो पल, दालो वाली जो family होती है, दालो वाले जो पौधे होते हैं, उनकी जड़ो की root needles में रहते हैं, और यह atmosphere nitrogen को fix करते हैं, प्लांट के लिए, ठीक है, और प्लांट को nitrogen जब मिलेगी proper, तो इसकी growth जो है, वो काफी multifold हो जाई, काफी तेजी से होगी, काफी rapid और अच्छी growth होगी, तो ठीक है, आज के लिए इस class में इतना ही रहेगा, ठीक है, अगले class में हम हाजर होते हैं, जब तक के लिए, good bye